कुछ साल पहले अगुवाई के कार्य में मेरी मदद करने के लिए बहन शाओजी का हमारी कलीसिया में तबादला कर दिया गया। थोड़े समय में मैंने देखा कि युवा होने के बावजूद उसमें अच्छी काबिलियत थी और वो वाकई सक्षम थी। समस्याएँ आने पर वह सत्य का अभ्यास करती और सत्य के सिद्धांतों की खोज पर ध्यान लगाती। मैं काबिलियत या कार्यक्षमता में उसके बराबर नहीं थी। मैं वाकई उसकी प्रशंसक थी। मुझे लगा कि वह प्रतिभाशाली है। एक बार सहकर्मियों की बैठक में एक अगुवा ने मुझसे पूछा कि क्या कलीसिया में ऊंची काबिलियत वाले ऐसे लोग हैं जो सत्य का अनुसरण करते हैं? मैंने बेहिचक उन्हें बहन शाओजी की खूबियों के बारे में बताया। जल्दी ही अगुआ ने उसे सहकर्मियों की सभा में बुला लिया और उससे अगली कई बैठकों में भी आने को कहा। धीरे धीरे यह सोचकर मेरी परेशानी थोड़ी बढ़ गई। हमेशा बैठकों में मैं ही भाग लिया करती हूँ। कलीसिया के मामलों पर अगुआ मुझसे ही चर्चा करती हैं। अब वे शाओजी को बैठकों में आने को कह रही हैं। लगता है वे उसे प्रशिक्षित करना चाहती हैं। अगर मुझे पता होता तो मैं उसकी खूबियों का जिक्र ही नहीं करती। मुझे लगा कि उसी के कारण मुझे भुला दिया गया है, पीछे छोड़ दिया गया है। मुझे और भी ज्यादा बेचैनी महसूस होने लगी और चुपचाप एक सोच पनपने लगी कि अगर अगुआ उसका तबादला कर दें तो बड़ा अच्छा होगा। अगर हम साथ नहीं रहे तो मैं उससे बुरी नहीं दिखूंगी। फिर शायद अगुआ मुझसे मामलों पर चर्चा करें। लेकिन मुझे मालूम था कि शाओजी का तबादला इतनी जल्दी नहीं होने वाला। मुझे लगा जैसे मेरे दिल पर कोई भारी बोझ रखा हुआ है। यही नहीं, मैं हार मानने को तैयार नहीं थी। मैं चुपचाप परमेश्वर के वचनों में डूब गई, उन्हें पढ़ने और उन पर विचार करने लगी ताकि मैं सत्य के बारे में संगति करने में उससे आगे निकल जाऊं। लेकिन मेरी मंशा गलत थी। मैं बस रुतबे के लिए उससे होड़ लगा रही थी, इसलिए मेरे कर्तव्य में पवित्र आत्मा का कार्य नहीं था। मैं किसी भी समस्या को समझ या सुलझा नहीं पा रही थी।
हाँ।
एक बार कुछ बहनों को कलीसिया की उपयाजिकाओं के रूप में चुना गया। उन्हें फिक्र थी कि वे सत्य को इतना नहीं समझती कि जीवन में प्रवेश की व्यवहारिक समस्याओं को सुलझा सकें। वे ये पद नहीं संभालना चाहती थीं। यह सुनकर मैंने सोचा, उनकी दशा ठीक करने के लिए परमेश्वर के किन वचनों पर संगति करूं ताकि हर कोई समझ सके कि बहन शाओजी मुझसे बेहतर नहीं है।
जैसे ही उन बहनों की बात पूरी हुई, मैंने जल्दी से परमेश्वर के कुछ वचन पढ़े और संगति करने लगी। लेकिन मैं शांत होकर समस्या की जड़ जानने के लिए सत्य को खोजना नहीं, बस दिखावा करना चाहती थी, ताकि लोग मुझे आदर से देखें। मेरी संगति बिल्कुल भी जमी नहीं। उन लोगों को बिना किसी प्रतिक्रिया के बैठे हुए देखकर बहुत अटपटा लगा। मैं समझ नहीं पाई कि क्या बोलूं। फिर बहन शाओजी ने हमारे कर्तव्य निभाने के अर्थ पर संगति शुरू कर दी। अपने अनुभवों और परमेश्वर की इच्छा के बारे में बताया। बहनों की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने उस कर्तव्य को स्वीकार करने की ठान ली।
क्या बात है।
उन्हें शाओजी को प्रशंसा की नजर से निहारते हुए देखकर मुझे उस समय बहुत बुरा लगा। उसके आने से पहले सभी लोग मुझे स्वीकार करते थे, लेकिन कलीसिया से जुड़ने के बाद इतनी जल्दी वह हर चीज पर छा गई थी। अगुआ उसकी कद्र करते थे और भाई-बहन उसका आदर करते। ज्यादा समय तक अगुआ होने के बावजूद मैं उसकी बराबरी नहीं कर पाई। मुझे लगा लोग मेरे बारे में क्या सोचते होंगे कि मुझ में सत्य की वास्तविकता नहीं है और वो मेरी तुलना में अच्छी दिखती है। उस दौरान मेरे ख्यालों में बस यही बात जमी हुई थी। मुझे लगा मानो बहन शाओजी मेरी शोहरत छीन रही है। मैं उससे ईर्ष्या करने लगी। कभी-कभी मैं चाहती कि आपसी फायदे का कोई रास्ता देखकर उसे कलीसिया से निकलवा दूं। बहुत सोच विचार करने के बावजूद मुझे कोई तरीका नहीं सूझा। मैं परमेश्वर से दूर जा रही थी और मेरी आत्मा अंधेरे में डूब रही थी। मेरी संगति में दूसरों के लिए रोशनी नहीं थी। मैं समस्याओं में उनकी कोई मदद नहीं कर पा रही थी। मैं अब भी हर दिन अपना कर्तव्य निभा रही थी, मगर मैं बहुत परेशान और पीड़ित थी। परमेश्वर से प्रार्थना करते समय मैंने अपना हाल बयान किया। उसकी इच्छा को समझने और अपनी भ्रष्टता को जानने का रास्ता दिखाने की विनती की। फिर मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े। कलीसिया के अगुआ होने के नाते सीखना चाहिए कि प्रतिभा का पता कैसे लगाएं और कैसे प्रतिभाशाली लोगों से ईर्ष्या न करें। इससे तुम अपना कर्तव्य संतोषजनक ढंग से निभा सकोगे और तुम अपनी जिम्मेदारी पूरी कर सकोगे और निष्ठावान बने रहोगे। कुछ लोग डरते हैं कि दूसरे उनकी प्रसिद्धि चुराकर आगे निकल जाएंगे, अपनी पहचान बना लेंगे, जबकि उनको अनदेखा कर दिया जाएगा। इसी वजह से वो दूसरों पर हमला कर उन्हें अलग कर देते हैं। क्या यह प्रतिभावान लोगों से ईर्ष्या करने की बात नहीं है? क्या यह स्वार्थी होना नहीं है? यह किस तरह का स्वभाव है? यह दुर्भावनापूर्ण है। सिर्फ खुद के बारे में सोचना, अपनी इच्छाओं को संतुष्ट करना, दूसरों के कर्तव्यों पर ध्यान न देना, सिर्फ अपने हितों के बारे में सोचकर परमेश्वर के घर के हितों के बारे में न सोचना, इन बुरे स्वभाव वालों के लिए परमेश्वर के पास प्रेम नहीं है।
आमीन।
आमीन। आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने बहुत गहरा असर डाला। उन्होंने मेरी असली दशा को उजागर कर दिया। अपनी बहन की ऊंची काबिलियत और व्यवहारिक संगति को देखकर और ये देखकर कि अगुआ उसकी कद्र करती हैं और दूसरे उसे आदर से देखते हैं, मैं ईर्ष्यालु हो गई और उसे निकलवाना चाहा। ये नहीं सोचा कि इससे कलीसिया के काम या परमेश्वर के घर के हितों पर क्या असर पड़ेगा। मैं सिर्फ दुष्टता दिखा रही थी और बहुत स्वार्थी और घिनौनी थी। मुझ में इंसानियत बिल्कुल भी नहीं थी। मेरा इस तरह कर्तव्य निभाना परमेश्वर को कैसे नाराज न करता। मैं अपने कर्तव्य में पवित्र आत्मा का मार्गदर्शन गवाकर अंधेरे में डूब गई। यह परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव था।
हाँ।
हाँ।
मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, रुतबे की चाह छोड़ सामान्य इंसानियत के साथ जीने और बहन के साथ ठीक से काम करने के लिए रास्ता दिखाने की विनती की। फिर मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े, परमेश्वर की इच्छा की परवाह करो तो तुम दूसरों के साथ निष्पक्ष रह सकोगे। किसी की संस्तुति करो कि उसकी प्रतिभा निखरे और परमेश्वर के घर में प्रतिभा बढ़े। ऐसा करके तुम अपना काम अच्छी तरह पूरा करोगे। अब तुम अपने कर्तव्य के निर्वहन में वफादार होगे। यह परमेश्वर के समक्ष एक अच्छा कर्म है। यह एक तरह का विवेक है जो लोगों में होना चाहिए।
आमीन।
आमीन।
मुझे अब और भी अपराध बोध और पछतावा होने लगा। परमेश्वर चाहता है कि सत्य का अनुसरण करने वाले ऊपर उठें और उसका साथ दें।
हाँ।
हाँ।
मैं एक कलीसिया अगुवा थी, लेकिन दिल में वो नहीं था जो परमेश्वर चाहता है। जब मैंने उस प्रकार के व्यक्ति को कलीसिया में काम करते देखा तो मैं ईर्ष्यालु होकर अपने ओहदे की फिक्र करने लगी। मुझ में बुनियादी ज़मीर और समझदारी भी नहीं थी। मैं समझ गई कि मैं अगुवा बनने लायक हूं ही नहीं। इतना स्वार्थी होने पर मैं खुद से घृणा करने लगी। काबिलियत और संगति के द्वारा समस्याएं सुलझाने वाली बहन शाओजी कलीसिया के कार्य और भाई बहनों के जीवन के लिए ठीक थी। मुझे उसका समर्थन करना चाहिए था, उसके खूबियों से सीखना चाहिए था। हमारे कर्तव्य में उसके साथ ठीक से काम करना ही परमेश्वर की इच्छा से चलने का तरीका है।
सही है।
हाँ।
परमेश्वर की इच्छा को समझ लेने के बावजूद दूसरों को बहन शाओजी की बातें मानते हुए देखने पर मुझे जलन होती, मगर मैं परमेश्वर से प्रार्थना कर खुद का त्याग करती, कर्तव्य के लिए परमेश्वर के सामने जीने पर ध्यान देती और इस बारे में सोचना बंद कर दिया कि किसे आदर से देखा जा रहा है। इससे मेरी ईर्ष्या बहुत कम हो गई।
परमेश्वर का
धन्यवाद।
कोई समस्या होने पर मैं बहन से चर्चा कर खोजबीन करने, अपनी कमजोरियों की भरपाई उसकी खूबियों से करके सत्य के सिद्धांत खोजने में समर्थ हो गई। अब मैं आजाद महसूस करने लगी।
परमेश्वर का
थोड़े बदलाव के बाद मुझे लगा कि मेरी ईर्ष्यालु प्रकृति में सुधार हुआ है, लेकिन मुझे तब हैरत हुई जब एक और परिस्थिति से मेरा सामना हुआ। इसने दिखाया कि मेरी शैतानी प्रकृति कितनी गहरी है। शुद्ध होने के लिए परमेश्वर के और भी अधिक न्याय और ताड़ना से गुजरना होगा।
हाँ।
एक बार शाओजी और मैं सहकर्मियों की एक बैठक में गए, जहां अगुआ ने हल्के से मेरा अभिवादन किया और फिर वे कलीसिया के काम के बारे में शाओजी से विचार विमर्श करने लगी। मैं बस स्टेपनी जैसी महसूस करती हुई एक तरफ बैठी रही। मेरी मनोदशा तेजी से बिगड़ गई। मैंने शाओजी की ओर नाराजगी से देखा। मैं यह सोचकर शक किए बिना नहीं रह सकी, तो अगुआ मुझसे ज्यादा तुम्हारी कद्र करती हैं। तुम तो कलीसिया और अगुआओं की आंखों का तारा हो। मेरी तुलना में तुम हमेशा बेहतर दिखती हो। बाद में मैंने सुना कि अगुआ ने शाओजी के लिए किसी दूसरे क्षेत्र में धर्मोपदेश सुनने और थोड़ा प्रशिक्षण पाने की व्यवस्था की है। यह सुनकर मुझे वाकई खुशी नहीं हुई। मैंने सोचा मेरे बजाय शाओजी को क्यों भेजना चाहा? क्या मैं इतनी बुरी हूँ? क्या मैं थोड़े से प्रशिक्षण के लायक भी नहीं हूँ? मैंने शर्मिंदगी महसूस की, मानो मुझ पर ठंडा पानी उड़ेल दिया गया हो। मैं इसे बिल्कुल भी मंजूर नहीं कर पाई। मैंने सोचा मैंने भी उतनी ही मेहनत की है जितनी इसने, मगर मुझे पीछे छोड़ा जा रहा है जबकि वह धर्मोपदेश सुनने के लिए जा रही है। मुझे अनदेखा कर दिया गया है। मैं चाहे जो करूं उसकी बराबरी नहीं कर पाऊंगी। इस तरह तुलना करके मैंने और भी ज्यादा बुरा महसूस किया। फिर एक बार मैं ईर्ष्या और विद्वेष की हालत में जीने लगी। मैं मरी जा रही थी कि कब अगुआ हमें अलग काम दे ताकि मैं अलग दिख सकूं। इसके तुरंत बाद शाओजी के पति गंभीर रूप से बीमार हो गए। उसके लिए मुश्किल घड़ी थी। मैंने उसे सांत्वना दी, परीक्षण में परमेश्वर की इच्छा जानने को प्रोत्साहित किया, मगर यह सोचने से नहीं रह सकी। वह सचमुच अपने चरम पर है। अब उसका शुद्धिकरण हो रहा है और वह बुरे हाल में है, इसलिए मैं काबिलियत दिखा सकती हूँ। अगर उसकी हालत सुधर गई तो फिर मुझे कभी ये मौका नहीं मिलेगा। उसका ये शुद्धिकरण कुछ समय तक चले तो ठीक रहेगा। फिर सब देखेंगे कि सामान्य स्थिति में तो वो अच्छी संगति करती है, पर वचनों की वास्तविकता को नहीं जी सकती, फिर उसकी प्रशंसा नहीं होगी। अगुआ भी समझ जाएंगी कि उसमें सत्य की वास्तविकता नहीं है और उसे प्रशिक्षित नहीं करेंगी। फिर स्वाभाविक है कि दूसरे लोग मेरे बारे में ऊंचा सोचेंगे। मैंने अपने मन की दशा के बारे में ज्यादा नहीं सोचा, उन ख्यालों को गुजर जाने दिया। एक दिन कुछ बहनों ने चिंतित होकर शाओजी के बारे में पूछा, तो मैंने कहा कि वह बहुत बुरे हाल में है। वैसे आमतौर पर वह भले ही बढ़िया संगति करती थी, मगर परीक्षण से गुजरकर वह नकारात्मक हो गई हैं।
मैंने ऐसा कह तो दिया, पर थोड़ी बेचैन हो गई। मैं उसे आंकने और नीचा दिखाने के लिए बढ़ा चढ़ाकर बोल रही थी। लेकिन जब मैंने देखा कि बहनें मेरी बात मान गई हैं तो मुझे मन ही मन खुशी हुई। मुझे लगा अब वे शाओजी की उतनी प्रशंसा नहीं करेंगी। लेकिन बाद में जब मैंने उसे देखा तो भले ही वह सचमुच दुखी थी और प्रार्थना करते समय रोती रहती, फिर भी उसे इसने कर्तव्य के आड़े नहीं आने दिया। मैं थोड़ा दोषी महसूस करने से नहीं रह पाई। उस परीक्षण का सामना करते हुए मुश्किल होगा कि कमजोरी महसूस ना हो। अगर मुझमें इंसानियत होती तो मैं उसके लिए प्रार्थना करती, उसकी मदद करती, उसे सहारा देती।
हाँ।
लेकिन मैंने क्या किया? सोचकर बहुत बुरा लगा। मैंने यह कहकर परमेश्वर से प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं बहुत अधिक ईर्ष्यालु हूँ। मैंने बहन शाओजी को आंककर उसे नीचा दिखाया ताकि उससे आगे निकल सकूं। मैंने उसकी पीड़ा की खुशी भी मनाई। इंतजार नहीं हो रहा था कि वो कब नकारात्मक होगी। मुझमें इंसानियत नहीं है। हे परमेश्वर, मुझे रास्ता दिखाओ, मुझे प्रबुद्ध करो ताकि मैं अपनी भ्रष्टता को जान सकूं, शैतानी स्वभाव से मुक्त हो सकूं। फिर मैंने वचनों का यह अंश पढ़ा, यदि कुछ लोग किसी व्यक्ति को स्वयं से बेहतर पाते हैं तो उसे दबाते हैं, उसके बारे में अफवाह फैलाते हैं या कोई अनैतिक व्यवहार करते हैं जिससे कि दूसरे लोग उसे महत्व न दें और कोई भी दूसरे से बेहतर न दिखे। यह उद्दंड और दंभी स्वभाव है। यह कुटिलता, धोखा और कपट है। वे अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। वे इस तरह जीते हैं, फिर भी सोचते हैं कि वे नेक इंसान हैं। लेकिन क्या उनके पास परमेश्वर का भय मानने वाला हृदय है? अपनी प्रकृति से क्या वे वही नहीं कर रहे जो उन्हें पसंद है? क्या वे परमेश्वर के घर के हितों की चिंता करते हैं? वे केवल अपनी भावना और लक्ष्य के बारे में सोचते हैं। परमेश्वर के घर के कार्य को होने वाले नुकसान की परवाह नहीं करते। ये लोग केवल अभिमानी और आत्मतुष्ट नहीं हैं, वे स्वार्थी और निंदनीय भी हैं, परमेश्वर की इच्छा के प्रति बेपरवाह। इनके पास परमेश्वर से डरने वाला हृदय नहीं होता। वे अपनी इच्छा अनुसार कार्य करते हैं और बेतुका आचरण करते हैं। किसी प्रकार के अपराध बोध, घबराहट, भय या चिंता से मुक्त परिणाम पर कोई विचार नहीं करते हुए यही वे अक्सर करते हैं और इसी तरह उन्होंने हमेशा आचरण किया होता है।
इस तरह के लोग कैसे परिणाम भुगतते हैं? वे मुसीबत में पड़ जाएंगे, ठीक है? हल्के फुल्के ढंग से कहें तो इस तरह के लोग बहुत अधिक ईर्ष्यालु होते हैं और उनमें निजी प्रसिद्धि और हैसियत की बहुत प्रबल आकांक्षा होती है। वे बहुत धोखेबाज और धूर्त होते हैं और अधिक कठोर ढंग से कहें तो मूल समस्या यह है कि इस तरह के लोगों के दिलों में परमेश्वर का तनिक भी डर नहीं होता। वे परमेश्वर का भय न मानकर स्वयं को महत्व देते हैं और वे अपने हर पहलू को परमेश्वर और सत्य से बड़ा मानते हैं। उनके हृदय में परमेश्वर किसी जिक्र और महत्व के लायक नहीं है और वह उनके हृदय में नहीं रहता। क्या तुम ऐसे व्यक्ति को बहुत ही खराब कहोगे? कैसा व्यक्ति परमेश्वर में श्रद्धा नहीं रखता? क्या वह अहंकारी होता है? क्या ऐसा व्यक्ति शैतान है? क्या है जो परमेश्वर में श्रद्धा नहीं रखता? इनमें पशुओं के अलावा दैत्य, शैतान और प्रधान देवदूत और परमेश्वर के साथ विवाद करने वाले शामिल हैं।
आमीन।
इन बातों ने मेरे दिल को छू लिया। मैं ठीक वैसी ही थी। मैं जानती थी बहन शाओजी में काबिलियत है, वे सत्य का अनुसरण करती है और प्रशिक्षित करने योग्य है। लेकिन जब देखा कि अगुआ उसकी कद्र करती हैं, उसे सभाओं में भेजना चाहती हैं, तो मेरा संतुलन बिगड़ गया। मुझे लगा मेरे साथ गलत हो रहा है, मैं इसे मान नहीं पा रही थी। मैं उसके प्रति ईर्ष्यालु और द्वेषपूर्ण हो गई। मैंने बुरी तरह चाहा कि अगुआ उसका कहीं तबादला कर दें। जब वह परीक्षण के दौरान कमजोर और पीड़ित थी तो मैंने उसकी मदद करने का नाटक किया, लेकिन दरअसल मैं खुश थी। मैं चाहती थी वह नकारात्मक हो जाए ताकि मैं चमक सकूं। मैंने खुद को ऊपर उठाने के लिए उसे आंक कर नीचा दिखाया ताकि मैं अलग दिख सकूं। मैंने परमेश्वर में वर्षों से विश्वास रखा, लेकिन मेरे मन में उसके लिए कोई आदर नहीं था। मैं ईर्ष्यालु थी और सिर्फ अपने रुतबे को बचाने के लिए मैंने बड़े अनुचित काम किए। मैं बहुत घिनौनी और दुर्भावनापूर्ण थी। मैं बहुत ही ओछी, घमंडी, दुष्ट, घिनौनी और तुच्छ थी। मैं शैतान से अलग कहाँ थी? सिर्फ शैतान ही अच्छा होते नहीं देख सकता। वह चाहता है कि लोग निराश होकर परमेश्वर से दूर रहे और उसे धोखा दें। मैं साफ तौर पर शैतान के प्यादे का काम कर रही थी, कलीसिया में गड़बड़ी कर रही थी, परमेश्वर के घर को नुकसान पहुंचाकर दुष्टता कर रही थी, शैतान का साथ दे रही थी।
इसके बाद भी मैं खुद को बहुत ऊंचा समझती थी। मुझमें सत्य की वास्तविकता और अधिक काबिलियत नहीं थी। मैं रुतबे के लिए उससे आगे निकलने की कोशिश करती। मैं बहुत अहंकारी थी, मुझमें खुद की समझ नहीं थी। मैं वाकई खुद से नफरत करने लगी और मुझमें अपने शैतानी स्वभाव से तुरंत मुक्त होने की चाह पैदा हुई। फिर मैंने परमेश्वर के वचनों का यह अंश पढ़ा। परमेश्वर के विरुद्ध मनुष्य के विरोध का स्रोत शैतान के द्वारा उसकी भ्रष्टता है, क्योंकि वह शैतान के द्वारा भ्रष्ट कर दिया गया है। मनुष्य का अंतःकरण संवेदनहीन हो चुका है, वह अनैतिक है, उसके विचार पतित और दृष्टिकोण पिछड़े हैं। शैतान द्वारा भ्रष्ट होने के पहले मनुष्य परमेश्वर का और उसके उन वचनों का पालन करता था जिन्हें उसने सुना था। उसमें स्वाभाविक रूप से सही समझ और विवेक था और सामान्य मानवता थी। शैतान के द्वारा भ्रष्ट होने के बाद उसकी मूल समझ, विवेक और मानवता मंद पड़ गई और शैतान के द्वारा दूषित हो गई। इस प्रकार उसने परमेश्वर के प्रति अपनी आज्ञाकारिता और प्रेम को खो दिया है। मनुष्य की समझ पथ से हट गई है। उसका स्वभाव एक जानवर के समान हो गया है और परमेश्वर के प्रति उसकी विद्रोहशीलता और भी अधिक बढ़ गई है। लेकिन फिर भी मनुष्य इसे न जानता न पहचानता है और केवल आंख बंद करके विरोध और विद्रोह करता है। मनुष्य के स्वभाव का प्रकाशन उसकी समझ, अंतर्दृष्टि और अंतःकरण का प्रकटीकरण है। और क्योंकि उसकी समझ और अंतर्दृष्टि सही नहीं है और उसका अंतःकरण अत्यंत मंद पड़ गया है, इसलिए उसका स्वभाव परमेश्वर के प्रति विद्रोही है। यदि मनुष्य की समझ और अंतर्दृष्टि बदल नहीं सकती तो उसका स्वभाव भी नहीं बदल सकता, जो परमेश्वर के हृदय के अनुकूल हो। यदि मनुष्य की समझ सही नहीं है तो वह परमेश्वर की सेवा नहीं कर सकता और परमेश्वर के द्वारा उपयोग के लिए अयोग्य है।
आमीन।
इससे मुझे यह समझने में मदद मिली कि शैतान द्वारा भ्रष्ट किए जाने के कारण मैं हमेशा परमेश्वर के प्रति विद्रोह और प्रतिरोध कर रही थी, भ्रष्टता में जी रही थी। मैं इन शैतानी सिद्धांतों और तर्कों में डूबी हुई थी, जैसे कि स्वर्ग उन लोगों को नष्ट कर देता है जो स्वयं के लिए नहीं है। केवल एक ही अल्फा पुरुष हो सकता है। एक इंसान की विरासत उसके जीवन की प्रतिध्वनि है, आदि आदि। मैंने शैतानी फलसफों को स्वीकारा था। जिंदा रहने का मेरा नजरिया, नियम और समझ सब विकृत थे।
हाँ।
जिससे मैं ज्यादा अहंकारी, दुष्ट और इंसानियत से खाली हो गई थी। शैतान के जहर के काबू में मैं सिर्फ शोहरत, रुतबा और आदर पाना चाहती थी। मैं दूसरों से अलग दिखना चाहती थी, नहीं चाहती थी कि कोई मुझसे आगे निकल जाए।
अगर कोई निकल जाता तो मैं होड़ लगाए बिना बिल्कुल नहीं रह पाती। दूसरों के आगे निकलने पर मैं ईर्ष्या करती, अपने लक्ष्य के लिए गलत काम भी करती। मैं बस अपना अहंकार, कपट और दुष्टता का शैतानी स्वभाव दिखाती। मैं कर्तव्य निभाने का दावा करती, मगर दरअसल मैं अपने ही लिए काम करती, दुष्टता करती और परमेश्वर का प्रतिरोध करती। मैंने उन मसीह विरोधियों को याद किया जो निकाले गए थे। वे हर उस इंसान के प्रति ईर्ष्या और कड़वाहट से भरे थे जो सत्य का अनुसरण करते। उनके रुतबे के लिए खतरा बनने वाले हर व्यक्ति को वे एक कांटा समझते। वे दमनकारी और द्वेषपूर्ण थे। वे दूसरों को कलीसिया से निकलवाना चाहते थे ताकि सब पर उनका दबदबा बना रहे। इतनी दुष्टता के लिए उन्हें कलीसिया से निकाल बाहर किया गया। मैं मसीह विरोधियों जितनी द्वेषपूर्ण या दुष्टता करने वाली नहीं थी, लेकिन मैं ईर्ष्यालु थी, अहंकारी और दुष्ट प्रकृति के काबू में थी। मैं अपने रुतबे के लिए दूसरों को आंकती, उन्हें बाहर कर देती। मैं मसीह विरोधी की राह पर चल रही थी जो परमेश्वर के विरुद्ध होता है।
सच है।
परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव कोई अपमान सहन नहीं करता। मैं जानती थी कि अगर प्रायश्चित नहीं किया तो परमेश्वर मुझे ठुकरा देगा।
सही है।
यह मेरे लिए बहुत डरावना था। मैं जानती थी कि परमेश्वर अपने कठोर न्याय से मेरी रक्षा कर रहा है, वरना मैं आत्मचिंतन नहीं करती। फिर मेरे कुछ बुरा काम करने पर पछतावा बहुत देर से होता।
हाँ।
परमेश्वर की इच्छा के बारे में सोच विचार कर मैं सचमुच प्रेरित हुई। मैंने प्रायश्चित और बदलने के लिए परमेश्वर से प्रार्थना की।
परमेश्वर का धन्यवाद।
एक दिन अपने धार्मिक कार्य के दौरान मैंने परमेश्वर के यह वचन पढ़े, अपने कर्तव्यों को निभाने वालों, चाहे तुम सत्य को कितनी भी गहराई से क्यों न समझो, सत्य वास्तविकता में प्रवेश का सबसे सरल अभ्यास है कि हर बात में परमेश्वर के घर के हित की सोचो। अपनी स्वार्थी इच्छाओं, व्यक्तिगत अभिलाषाओं, इरादों, सम्मान और हैसियत को त्याग दो। परमेश्वर के घर के हितों को सबसे आगे रखो। तुम्हें कम से कम यह तो करना ही चाहिए। अपना कर्तव्य निभाने वाला कोई व्यक्ति अगर इतना भी नहीं कर सकता तो उस व्यक्ति को कर्तव्य करने वाला कैसे कहा जा सकता है? यह अपने कर्तव्य को पूरा करना नहीं है। तुम्हें पहले परमेश्वर के घर के हितों का, परमेश्वर के हितों का, उसके कार्यों का ध्यान रखना चाहिए और इन विचारों को पहला स्थान देना चाहिए। उसके बाद ही तुम अपने रुतबे की स्थिरता या दूसरे लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं इसकी चिंता कर सकते हो। इसके साथ ही यदि तुम अपनी जिम्मेदारियों को निभा सको, अपने दायित्वों और कर्तव्यों को पूरा कर सको, अपनी स्वार्थी इच्छाओं, व्यक्तिगत अभिलाषाओं और इरादों को त्याग सको, परमेश्वर की इच्छा का ध्यान रख सको और परमेश्वर तथा उसके घर के हितों को सर्वोपरि रख सको, तो इस तरह से कुछ समय अनुभव करने के बाद तुम पाओगे कि यह जीने का एक अच्छा तरीका है और नेकी से जीना है।
न्याय संगत और सम्मानित ढंग से जीना है, एक संकुचित मन वाले या ओछे व्यक्ति की तरह नहीं। तुम पाओगे कि किसी व्यक्ति को ऐसे ही जीना और काम करना चाहिए। धीरे धीरे अपने हितों को पूरा करने की तुम्हारी इच्छा घटती चली जाएगी।
आमीन।
कार्य समान नहीं है, एक शरीर है। प्रत्येक अपना कर्तव्य करता है, अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करता है। प्रत्येक चिंगारी के लिए प्रकाश की एक चमक है और जीवन में परिपक्वता की तलाश करता है। इस प्रकार मैं संतुष्ट हूँगा।
आमीन।
आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर के वचनों से मैंने समझ लिया कि वो पहले से तय कर देता है कि हर इंसान की काबिलियत क्या है, वे क्या काम कर सकते हैं।
हाँ।
हाँ।
तुम इन चीजों के लिए स्पर्धा या संघर्ष नहीं कर सकते। जब दूसरे इंसान बेहतर हों, जब परमेश्वर तय कर दे कि मैं घास बनूं, पेड़ नहीं, तो बस मुझे घास बनकर उस भूमिका को खुशी खुशी निभाना चाहिए।
सही है।
सही है।
अब मैंने रुतबे को लेकर दूसरों से होड़ नहीं लगाना चाहा, अपनी स्वार्थ या आकांक्षाओं को छोड़ देना चाहा, परमेश्वर के घर के हितों को सबसे पहले रखना चाहा, अपने कर्तव्यों को ठीक से निभाना चाहा। रोशनी में जीने का यही तरीका है।
हाँ।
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 मैंने अपनी भ्रष्टता के बारे में बहनों से खुलकर बात की और बहन शाओजी से माफी मांगी। जब उसे मेरे द्वेषपूर्ण इरादों का पता चला तो उसने मुझे बिल्कुल भी दोष नहीं दिया, बल्कि मेरी मदद के लिए संगति की। मैं वाकई बहुत प्रेरित हुई।
परमेश्वर का धन्यवाद।
इंसानियत ना होने और उसका दिल दुखाने के लिए मैंने खुद से नफरत की। रुतबे के लिए छल कपट करने से बचने और अपना कर्तव्य ठीक से निभाने के लिए परमेश्वर से प्रार्थना की। परमेश्वर
परमेश्वर का
परमेश्वर का
परमेश्वर का
धन्यवाद।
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 महीने भर से थोड़े ज्यादा समय में शाओजी अपनी यात्रा से लौट आई। फिर उसने बताया कि उसने सभाओं में क्या जाना। उसकी संगति वाकई शिक्षाप्रद और लाभकारी थी। लेकिन जब मैंने दूसरों को ध्यान से सुनते हुए देखा तो मैं फिर से परेशान होने लगी। मुझे एहसास हो गया कि मैं फिर से रुतबे के लिए संघर्ष और ईर्ष्या कर रही हूँ। इसलिए खुद को अलग रखने के लिए मैंने शीघ्र ही परमेश्वर से प्रार्थना की। मुझे किसी धर्मोपदेश में सुनी हुई एक बात याद आई कि विवेकी इंसान ईर्ष्या नहीं करता, बल्कि आशा करता है कि दूसरे उससे बेहतर हों, ताकि और ज्यादा लोग परमेश्वर का बोझ उठाने में मदद कर सकें। वैसा इंसान तब खुश होता है जब परमेश्वर किसी को प्राप्त करे।
आमीन।
आमीन।
मुझे एहसास हुआ कि धर्मोपदेश सुनने की अपनी यात्रा में उसने ज्ञान अर्जित किया है। वह दूसरों का सिंचन और मदद कर सकती है। सभी लोग सत्य को समझ सके इसके लिए यह अच्छी बात थी। इससे परमेश्वर को सुकून मिलेगा।
हाँ।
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 मुझे अपने कर्तव्य के लिए उससे सीखकर उसकी खूबियों का लाभ उठाना होगा। यह बहुत अहम है।
आमीन। आमीन।
जब मैंने इस प्रकार प्रार्थना की और खुद का त्याग किया तो मुझे बहुत सुकून महसूस हुआ।
परमेश्वर का
धन्यवाद।
अब इस बात का कोई महत्व नहीं था कि भाई बहन मेरे बारे में क्या सोचते हैं और कलीसिया में मेरा पद क्या है।
हाँ।
मैं बस शांत होकर उसकी संगति सुनने लगी और प्रबुद्धता पाती रही। सत्य के सिद्धांतों को खोजने के लिए उसके साथ मिलकर कार्य किया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
उसके बाद हमारे साथ के काम में जब मैं अगुआ को उसके साथ कुछ विचार विमर्श करते हुए देखती तो मुझे ठीक लगता, मुझे जलन नहीं होती। यह मेरे लिए बड़ी राहत की बात थी।
परमेश्वर का
परमेश्वर का धन्यवाद।
मैंने खुद अनुभव किया कि ईर्ष्या को छोड़ देने से मुझे सुकून मिला है। मैं सच्चा महसूस कर रही हूँ। धीरे धीरे मैं इंसानियत के साथ जी पा रही हूँ। मैं परमेश्वर के वचनों के न्याय और ताड़ना के कारण ही थोड़ा बदल पाई।
आमीन।
मेरे उद्धार के लिए परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का
परमेश्वर का धन्यवाद।
आज की संगति से मुझे काफी राहत मिली है।
हाँ। सही कहा।